ये Indiancriketer एक वक्त में catering में किया करता था काम। 100-200 रुपए कमाने के लिए जला बैठा था अपना हाथ। पैसों की कमी की वजह से बन गया था रसोईया। खूब किए स्ट्रगल और देखे मुश्किल भरे दिन, लेकिन अपनी मेहनत से इस क्रिकेटर ने दुनिया में अपनी अलग पहचान बना डाली और आज है दुनिया के टॉप 5 गेंदबाजों में शुमार। और जिस क्रिकेटर की हम बात कर रहे हैं वो कोई और नहीं बल्कि टीम इंडिया के तेज गेंदबाज Mohammed Siraj हैं, जिनका बचपन काफी स्ट्रगल में गुजरा है। सिराज कभी 100 रुपए कमाया करते थे, लेकिन आज वो करोड़ों के मालिक हैं। दरअसल टीम इंडिया के स्टार तेज गेंदबाज Mohammed Siraj हैदराबाद के रहने वाले हैं। हैदराबाद से निकलकर भारतीय टीम में जगह बनाने के पीछे सिराज ने बहुत मेहनत की है और बहुत कांटों भरी राह पर चले हैं, खून पसीना बहाया है। एक समय था जब सिराज 100 या 200 रुपए कमाया करते थे, लेकिन आज के वक्त में Mohammed Siraj करोड़ों के मालिक हैं। सिराज फिलहाल बीसीसीआई के सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट लिस्ट में ग्रेड ए खिलाड़ियों की लिस्ट में शामिल हैं, जिसमें Virat Kohli जैसे एक्टर्स का नाम आता है। लेकिन इस मुकाम पर पहुंचने से पहले सिराज ने अपने बचपन के दिनों में ऐसे ऐसे दिन देखे हैं कि बस पूछिए मत, गरीबी ऐसी कि कमर टूट जाए। बताया जाता है कि सिराज के पिता घर में कमाने वाले इकलौते इंसान थे, जिसके बाद सिराज उनको देखकर खुद भी पैसे कमाने के लिए काम पर चले जाया करते थे, क्योंकि उनको अपने पापा का दुख देखा नहीं जाता था, इसलिए वो खुद भी कमाकर अपने पापा को हेल्प करने की कोशिश किया करते थे। बता दें कि बचपन में सिराज अपनी फैमिली के साथ किराए के घर में रहा करते थे। उनके घर वाले सिराज को पढ़ने के लिए काफी फोर्स किया करते थे, लेकिन घर के हालात को देखकर सिराज का ध्यान पैसे कमाने पर ज्यादा था। सिराज ने catering का काम किया। इस दौरान कई बार उनके हाथ भी जले हैं। 100-200 रुपए कमाना भी सिराज के लिए उतना आसान नहीं होता था, लेकिन सिराज फिर भी थोड़े से पैसे कमाकर खुश हो जाया करते थे। इस बारे में बात करते हुए एक इंटरव्यू के दौरान Mohammed Siraj ने बताया था कि मुझे ज्यादा काम नहीं आता था, मुझे 100-200 रुपए मिल जाते थे, जिसमें से मैं अपने पास 50 रुपए रखता था, बाकी घर दे देता था। catering के काम में सिराज रुमाली रोटी को पलटा करते थे, जिसमें कई बार उनके हाथ भी जल गए थे। लेकिन किस्मत देखिए, एक वक्त में इतनी सारी प्रॉब्लम्स की गठरी अपने सिर पर लिए 100-200 रुपए कमाकर अपना और अपनी फैमिली का पेट पालने वाले Mohammed Siraj ने इतनी मेहनत की कि आज दुनिया के टॉप 5 गेंदबाजों में शामिल हैं। उनको टीम इंडिया के गेंदबाजी डिपार्टमेंट की बैकबोन का टैग दिया गया है। सिराज की आईसीसी वनडे रैंकिंग 4 है। Mohammed Siraj ने टीम इंडिया के लिए अभी तक 27 टेस्ट, 41 वनडे और 10 T20 international match भी खेले हैं। 27 टेस्ट मैचों में सिराज के नाम 74 विकेट, 41 वनडे मैचों में 68 विकेट और 10 T20 मैचों में सिराज ने 12 विकेट हासिल किए हैं। कुल मिलाकर आज सिराज अपने दम पर दुनिया भर में फेमस हैं और करोड़ों के मालिक हैं, लेविश लाइफस्टाइल जीते हैं।
बॉलीवुड की latest news, gossip, film reviews, song reviews के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल Crazy 4 Bollywood को। And yes, don't forget to press the bell icon ताकि हमारे चैनल पे आई कोई भी नई इंफॉर्मेशन आप बिल्कुल भी मिस ना करें।